बहुत साल पुरानी बात है राचिन एजिप्ट में अब्दुल्ला नाम का एक बहुत बड़ा कपड़ों का रापारी था अब्दुल्ला बहुत ही अमीर था और साथ ही नेक और रहम दिल था अब्दुल्ला के उस शहर में लगबग पाच दुकाने थी इतना कुछ होती हुए भी अब्दुल्ला कभी कभी बड़ा उराज रहता था क्योंकि उसे कोई सम्तान नहीं थी वो हमेशा साथू, मौलवी और महंतों के सेवा करता गरीब उने कपड़े बाचता और दुआ करता कि उसे एक बेटा नसिब हो आखिर भगवान ने उसके सूम ली और जल्द ही उसके घर में एक बच्चे का जनम हुआ अब्दुल्ला ने बड़े प्यार से उसका नाम सूल्तान रखा एक दिन अब्दुल्ला ने एक जोतिश को घर बुलाया जोतिश ने बच्चे की कुंदरी देखी और कहा ये लड़का शूर है लेकिन जब ये 16 साल का हो जाएगा तब उस पर बहुत बड़ा संकटाएगा जिससे उसका जिवन बड़ा ही दुखदा ही हो जाएगा मेरा बेटा शूरवीर है ना यही काफी है वो खुद ही उन संकटों से और आपदाओं से जूश लेगा कुछ सालों बाद सुल्तान 16 साल का हो गया अबदुल्ला के बहुत समझाने पर भी सुल्तान दुकान पर ध्यान न देता उसका सारा ध्यान खेल कुद में ही लगा रहता था अग्दुल्ला को अपने बेटे की बहुत चिंता होती उसी चिंता ने उसे घेर लिया और वो बहुत बिमार पड़ गया और इसी बिमारी में उसकी मौत हो गई सुल्तान को व्यापार की कोई समझ ना थी इसी वज़े से जल्द ही उनका दिवाला निकल पड़ा जल्द ही उसे अपने पाचो दुका ने बंद करनी पड़ी अब उसके पास उनका बड़ा सा मकान ही बचा हुआ था जिसमें वो और उसके मा रहती थी एक बिन रात के समय जब सुल्तान सो रहा था एक वृत्ति सन्यासी उसके सपनों में आया बेटा सपने कभी सच नहीं होते उन पर विश्वास कैसे किया जाए लेकिन मा मुझे ये सपना सच लग रहा है और जो सन्यासी मेरे सपनों में आया था वो भी बड़ा शक्तिशाली लग रहा था मुझे लगता है कि मुझे इरान देश जाना चाहिए और इस तरह अपने मा की बात ना सुनकर सुल्तान इरान देश आ पहुँचा अब वापस अपने घर चले जाओ वही पे तुम्हें धन का लाब होगा जैसे ही सुल्तान की मींद खुली वो अपने आपको कोसने लगा मैं तो गदा है यह हूँ मा की बात ना मानकर मैंने बड़ी गल्ति की है मेरा नसीब है कि मैंने ये बात और किसी को नहीं बताई वरना सभी मुझ पर हच पड़ते कि मैंने एक सपने को ही सच मान लिया सुल्तान अपने घर पहुचा उसने सारी बात अपने मा को बताई मा ने उसे दिलासा देते हुए कहा जो हुआ सो हुआ अगर तुम्हारे नसीब में धन है तो वो तुमें यही पर मिलेगा अब आगे सोच कर काम करना सुल्तान ने अपने मा के बात मान ली लेकिन उसी रात फिर वही सन्या से उसके सब्णों में आया सुल्तान तुम्हारे नसीब कुलने का समय आ चुका है कल सुबा उठकर अपने पिताजी के कमरे में जाके तुम उस कमरे की खुदाई करना वहाँ तुम्हें अपारधन का लाब होगा मींद खुलते हैं सुल्टान भागते हुए अपने मा के पास पहुचा उसके सारे बात सुनकर मा हस पड़ी क्या तुम्हें अभी भी इन सपनों पे विश्वास है खीक है अब तुम अपने मन की तसली कर ही लो इरान जाने से तो ये अच्छा है कि तुम मेरे पास तो रहोगे सुल्टान ने उस कमरे की खुदाई शुरू की बहुत देर तक खुदाई करने के बाद उसे लगने लगा कि उसने फिर से कोई पेवकूफी की है इतना बड़ा पत्थर जैसे ही उसने वो पत्थर हाटाया उसे अंदर जाती हुई कुछ सीडिया नजर आई मा यहाँ पे तो एक सुरंग है मा को यह सब देख बड़ा अश्चर्य हुआ जब वो दोनों उन सीडियों से उतर कर नीचे उस कमरे में पहुँचे इतना सारा सोना वो कैसी रोश्णी है जब वे दोनों उस कमरे में पहुँचे उन्हे वहाँ पे आट बड़ी मूर्तिया नजर आई इतनी सारी सोने की मूर्तिया और इनमें तो हेरे जड़े है मा और सुल्तान दोनों को बड़ा आनंद हुआ लेकिन तभी एक बाद सुल्तान को नजर आई मा यहाँ पे एक मूर्ति कम है आठो मूर्तिया सोने की ठाली पर खड़ी है लेकिन ज़रा देखो यहाँ पर एक ठाली खाली है उस ठाली पर कुछ लिखा हुआ था सुल्तान उसे पढ़ने लगा बधाई हो बेटा यह आठो मूर्तिया और यह धन तुम्हारा है लेकिन इन आठो मूर्तियों से भी ज़्यादा मूल्यवान और बेहत सुन्दर मूर्ति अगर तुम्हें हासिल करनी है तो तुम्हें बगदाद जाना पड़ेगा जहाँ पर मेरा एक पुराना दोस्त मुबारक तुम्हें वो मूर्ति खोज निकालने के लिए मदद करेगा सिर्फ वही एक आदमी है जो तुम्हें मदद कर सकता है मा, मुझे वो नौवी मूर्ति हासिल करनी है आप मुझे बगदाद जाने की एजाज़त दीजिए मैं अब तुम्हें नहीं रोकूंगी सुल्तान तुम पर अल्ला की मर्जी है वो तुम्हें कामिया भी दे इस तरह जहाँ से सफर कर सुल्तान और बगदाद आ पहुचा मुबारब बगदाद का एक नाम चिंग्या पारी था उसके मसालों की दुकान थी जब सुल्तान ने मुबारब को सारी बात बताई तब मुबारब ने सुल्तान को गले लगाते हुए कहा मुझे यकिन था कि एक ना एक दिन तुम मेरे पास जरूर आओगे तुम बड़े ही हुनहार और काबिल बेटे हो मैं तुम्हें वो नोवी मुर्ति ढूनने में जरूर मदद करूँगा हम कल ही उस मुर्ति के खोश के लिए निकल पड़ेंगे दूसरे दिन उंटो पे सामान लाथके वो दोनों निकल पड़े शहर से थोड़ा दूर जाते ही उन्हें एक जंगल लगा अब यहाँ से हमें पैदल जाना पड़ेगा उंटो को वही छोड़ वे दोनों जंगल के अंदर गुज गए जंगल बड़ा ही दरावना था कुछ दूर जाने पर उन्हें एक गुफा लगी हमें इस गुफा में से अंदर जाना पड़ेगा तुम्हारे पास जो मशाल है उसको जलाओ दोनों ने अपने पोटड़ी में से मशाले निकल कर उन्हें जलाया और उस रोश्णी के सहारे वे आगे बढ़ने लगे उस गुफा की अंदर एक तालाब था तालाब के किनारे पर एक छोटी से नाव बंदी हुई थी अपनी मशाल बुजाओ और जब तक इस नाव में से हम ये तालाब पार में ही करते अपने मुँ में से एक भी शब्द मत निकालना क्योंकि इस नालाब में पिशाची रहते हैं अगर तुमने आवाज की तो वो तुम्हें निगल लेंगे हां वो क्या है वो राक्षसों के राजा का महल है अब हमें आगे नहीं जाना चाहिए नहीं तो ये राक्षस हमें मार डालेंगे फिर मुबारत कुछ मंत्र पुटपुटाने लगा और एक बड़ा सा घेरा उसमें जमीन पर कीचा हम दोनों को इस घेरे में ही रहना है अब मैं फिर से मंत्र पढ़ूँगा जैसे ही इन राक्षसों का राजा हमारे सामने आएगा और तुम्हारे मान पूछेगा तुम उससे वो नौवी मूर्ती मांग लेना लेकिन याद रखना गलती से भी इस घेरे के बाहर कदम ना रखना वरना तुम जलके राख हो जाओगे ऐसा कहे कर वो फिर से मंत्र पढ़ भी लगा सुल्तान आखिर तुम यहा तक आही पहुँचे मैं ही वो रुद्ध सन्यासी हूँ जो तुम्हारे सपने में आता था हाँ? मैंने ही तुम्हारे पिताजी को भी मदद की थी और तुम्हें भी करना चाहूँगा लेकिन इसके बदले में तुम्हें मेरा एक काम करना पड़ेगा जी हाँ हुज़र आप जो भी कहोगे मैं करूँगा लेकिन वो नोवी मुर्ती आप मुझे दिलवा दीजिए जरूर जरूर लेकिन उस नोवी मुर्ती के बदले तुम्हें मेरे लिए एक बड़ी ही खुबसूरत लड़की लानी पड़ेगी जिससे मैं शादी कर सकूँ लेकिन याद रखना वो लड़की ना की सिर्फ खुबसूरत होनी चाहिए वन की मन की सच्ची, दयालू और निश्कपट भी होनी चाहिए खुबसूर, मैं ऐसी लड़की तो ढून लो जो खुबसूरत है मगर उसके दूसरे गुण मैं कैसे जान पाऊंगा मुझे ये कैसे समझाएगा कि वो मन की सच्ची और निश्कपट है मैं तुम्हें एक आइना देता हूँ, जिसमें जागते ही वो आइना हसने लगे तो जान लेना कि वही लड़की निश्कपट और मन की सच्ची है तुम उसे मेरे पास ले आना, उसमें गल्ती मत करना, वरना मैं तुम्हारा सारा धन चीन लूँगा सुल्तान आप सोच में पढ़ गया, कि आखिर ऐसी लड़की उसे कहा मिलेगी सुल्तान, तुम्हारी उल्जंग का हल मेरे पास है बगदाद शहर में एक से बढ़कर एक बड़ी खुबसूरत लड़किया है हम एलान करके हमारे महल पर उन लड़कियों के लिए एक बड़ी दावत रखेंगे और एक-एक कर उन सभी लड़कियों को उस आइने के सामने लाएंगे शहर में एलान किया गया इस शहर की तमाम नौजवान और खूपसूरत लड़कियों को ये दावत दी जा रही है हुजुरे आला मुबारत जी के पास एक बड़ा सा जादूई आईना है जो इन लड़कियों में से एक सबसे खूपसूरत लड़की को चुनेगा और फिर उसे दस हजार सोने के मोहरे इनाम दिये जाएंगे अब शहर में बड़ी हलचल मच गई सभी लड़किया सच धचकर दावत के लिए आप पहुची लेकिन जैसे ही वो आईने के सामने खड़ी होती आईना तोर दोर से रोने लगता और लड़किया शर्मा कर और घबरा कर वहाँ से धाब जाती दीरे दीरे सभी लड़किया महल में से मायूस होकर चली गई यह आईना तो रोते ही जा रहा है आईना हस रहा है? यह कैसे हुआ? वो दोरते हुए उस कमरे में आ पहुचे उन्होंने देखा कि उस घर के नौकाराने की लड़की उस आईने के सामने खड़ी है और उसे देख वो आईना जोर-जोर से हस रहा है मुझे माफ कीजिए हुजूर इस आईने के सामने आने का मेरा एरादा न था लेकिन मैं इस कमरे को साफ कर रही थी मुझे लगा कि इस आईने को भी साफ किया जाए और जैसे ही मैं इस आईने के सामने आई ये जोर-जोर से हसने लगा इसमें मेरी कोई गलती नहीं है मुझे माफ केजिए तुम्हारा नाम क्या है? जुबेदा, मैं यहां की नौकरानी नफिजा की बेटी हूँ सुल्तान, बेटा जिसे हम धून रहे थे वो तो हमारे पास ही थी गपराओ मत बेटी, हम तुम्हें इनाम देंगे जुबेदा के मा को बुला कर उसे सारे बात समझाई गई जुबेदा उनके साथ चलने के लिए तयार हुई लेकिन जुबेदा को इस बात का पता लठा कि वो उसे एक राक्षज को सौटने वाले है जुबेदा को साथ ले कर वो उस राक्षज के नगरी की तरफ जाने लगे लेकिन सुल्तान को ये बात अब बिल्कुल ही पसंद नहीं आ रही थी कि वो एक लड़की को अपने स्वार्थ के लिए एक राक्षस को सौप रहा है तुम बड़े ही परिशान दिखाई दे रहे हो चाचा जान ये लड़की बड़ी ही भूली और नेक है क्या उसको राक्षस को सौपना ठीक रहेगा वो हमारी गुलाम है हम उसे जरूर बेच सकते है लेकिन अपने स्वार्थ के लिए मैं इस लड़की की बली क्यों दूँ क्योंकि तुमने यही वचन उस राक्षस को दिया है अपना वचन निभाओ वरना वो राक्षस दुम्हारा सर्वनाश कर देगा सुल्तान को ये बात सहन ना हो पाई और वो रोने लगा जब जुबेदा को इस बात का पता चला तब उसने सुल्तान को समझाया कि इसमें उनकी कोई गलती नहीं है और वो खुद उस राक्षस से शादी करने के लिए तयार है अब वो उस महल के पास आ पहुँचे मुबारक ने मंत्र पढ़े और राक्षसों का राजा उनकी साम ने आ खड़ा हुआ सुल्तान तुमने अपना वचन पूरा किया मैं तुम पे बड़ा ही खुश हू अब घर वापस जाओ तुम्हें वो नोवी सबसे मुल्यवान मुर्थी मिल जाएगी सुल्तान ने जुबेदा को उस राक्षस को सोपा सुल्तान बड़ा ही मायूस होकर घर लोटाया क्या हुआ बेटा तुम खुश नहीं हो सुल्तान ने उसे सारी बात बताई क्या तुम जुबेदा से प्यार करने लगे थे हाँ शायद क्योंकि वो बड़ी ही नेक और मन की सच्ची थी जो हुआ उसे बदला नहीं जा सकता लेकिन एक बात हो सकती है राक्षस ने कहा था कि वो नौवी मूर्ती तुम्हें मिल जाएगी तो अब हम नीचे जाके देखते हैं कि क्या उसने अपना वच्चन निभाया है और अगर उसने अपना वच्चन निभाया होगा तो हम वो मूर्ती उसे वापस कर देंगे और उसके बदले में हम उस लड़की को उससे चुड़ा लेंगे सुल्टान को ये बात पसंद आई वो दोनों नीचे उस कमरे में पहुचे मालिक वो नौवी मूर्ती मैं ही हूँ जिसे उस राक्षस ने आपको भीट स्वरुग दिया है जुबिदा को वहाँ पाकर सुल्टान को बड़ा हर्श हुआ तभी वो राक्षस वहाँ पर प्रकट हुआ लेकिन अब उसकारिस एक राक्षस की तरह विक्राल और भयालक में ही था मैं यक्ष हूँ स्वर्ग में रहता हूँ ये तुम्हारी परिक्षा थी और तुम उसमें सफल हुए यही वो नोवी मुर्टी है जो किसी सोने, हीरो या मोतियों से भी जादा मुल्यवान है और मैं ये चाहता हूँ कि तुम इससे शादी करो और एक खुशाल जिन्दगी बिताओ